हेलो फ्रेंज वेलकम बैक तो मैं चैनल, वेलकम तो यूर चैनल, वेलकम तो इनियन ब्यूटी गाइड तो थमने तो आप लोगों ने देखी रहे हो दोस्तों, यह साज होने वाली है और एक निव लॉंच प्रोड़क्टी रिव्यू, यह आप मेरे हाथ में देख सकते हूँ, यह है एम कैफिन की निया सिनामाइट, 5% and green tea body lotion, smooth and even skin tone यह प्रवाइट करती है, यह रिपेर्स करती है यह dry skin को, long lasting moisturization है, यही wall skin types है, net quantity है 200 ml और इसको कब अब use कर सकते हूँ, मतलब manufacturing date and expired date, मैं वो screen पर mentions करी हूँ दोस्तों, और इसकी जो price है 299 है, और मैंने इसको in caffeine की real website से मंगवाय थे, वहाँ पर buy to get to offers चल रहे थे, इस वज़े से, totally FDA approved है दोस्तों, यह animal taste free, vegan product है, made safe है, dermatologically tested भी है दोस्तों, और तो यही इसकी packaging आप देख सकते हो, packaging काफी जादा nice है, और इसकी जो body lotion है यह totally green, ऐसी lightish green में आती है, जो बात मुझे काफी जादा पसंद आई है, काफी जादा amount में है दोस्तों, इसको कैसे use करनी है, 3-4 ताइमस आप इसको pump करके, इसको जितना amount लेनी है, उसके बात आप specially, इसको all over your body, specially legs, arms and dry and rough areas पर इसको लगा सकते हो, for best results के लिए आप इसको daily use कर सकते हो, morning and evening में, जब भी आपको इसकी, मतलब skin, आपकी जो skin है उसको moisturization की जरूरत हो, तो तब भी आप इसको apply कर सकते हो, इसको direct sun light में नहीं रखनी है, बच्चों से दूर रखनी है, और यह जो है, यह smooth and even skin tone provide करती है, repairs करती है dry skin को, और यह totally जो है, यह long lasting moisturization है, यह है इसकी packaging आपकेजिंग में आती है, अब देख सकते हो, इसकी perfume भी काफी जादा अच्छी लगी मुझे, यह काफी जादा refreshing smell के साथ आती है, और इसको absorb होने में थोड़ा बहुत जादा time लगता है, दोस्तों मतलब आप थोड़ी से amount लगाओ तो आपको इसको absorb होने में थोड़ा बहुत time लगता है, पर यह अच्छे time तक, मतलब 3-4 hours आप एकदम निश्चिंत हो जाए, 4-5 hours पी बोल सकते हैं, 3-5 hours आप एकदम नहीं करने पड़ी है, अपकी all over your body पे, for better results के लिए आप इसको two time पे इस्सेमाल कर सकते हो, और इसकी fragrance भी काफी जादा light weight है, और एकदम चिप चिपा नहीं है, जो बात मुझे पसंद आती है, जब आप इसको इस्सेमाल करते हो ना, तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये आपकी skin को dry होने दे रही है, नहीं, पर after 5 hours और 4-5 hours आपको इसको reapply करने पड़ेगी दोस्तों, अगर आपको इसको use करने दौरान कोई भी जीजक मन में हैं, तो pastures जरूर कीजिएगा, दोस्तो पर ये अच्छी खासे moisturizerization जो आपके skin हुआ है, और हो जो hydrate हुआ है, वो आप feel कर पाऊगे और देख भी पाऊगे, और काफी तादा अच्छी लगते हैं, और इसकी जो quantity है, वो काफी अच्छी time तक चल जाएंगे, दोस्तों, कोई भी दिक्कत नहीं होते, थोड़ा सा कोई भी problem इसके साथ नहीं हुई है, और इसकी color जो है, वो काफी जादा cute सी color है, मतला packaging की color भी है, और जो body lotion है, उसकी थोड़ी सी lightish green करके color है, तो कोई भी मुझे उतनी बुरी बात नहीं लगी, तो ठीक है, और इसकी perfume भी ठीक है, कोई भी दिकत मुझे इसके साथ नहीं ह पसंद आई है, दोसो, काफी जादा, और green tea की जो benefits है, वो निया सिनावाइट की जो benefits है, मैं यहां पर screen permissions करी हूँ, कि आप समझ पाई कि उसको आपकी skin में, क्या-क्या, अगर आप इस्तिमाल करते हो, तो क्या benefits आपको मिलते हैं, तो और ये dry skin को सच महीं repairs करे में मदद करत हैं, दोसो, और अगर मैं बात करो कि long lasting की बहुत देर तक long lasting नहीं होते हैं, 5 hours is enough, उसके बाद आपको reapply करनी पड़ेगी, तो पर अगर आप two time इस्तमाल करे हो, घर में हो, तो भी काम बन जाती हैं, दोसो, तो ठीक है, मतलब अची खासे product है, तो मुझे इसके साथ कोई भी दिककर कोई भी problem महीं हुई है, मैं highly recommend करी हूँ, अगर आप कुछ भी refreshment, perfume के साथ कुछ ऐसा ढूंट रहे हैं, जिसमें गिंटी extract भी हो, और dry skin को repair ही करती हो, इस winter season में, या फिर आने वाले time पे भी, तो definitely आप इसके साथ जा सकते हो, जिन लोग को बहुत जादा dry skin की problem है, वो लोग भी इसको try करके देख सकते हैं, काफी जादा फाइदे मिलेंगे दोस्त, I hope कि आपको इस छोट वाला सा वीडियो अच्छी लगी हो, so don't forget to like, share, subscribe, thank you, keep watching,